गुद मॉर्णिंग इस्टुरेंट्स अपन चाप्टर 8 के नियुमेरिकल्स कर रहे थे प्रीविज वीडियो में अपने चाप्टर 8 के नियुमेरिकल्स सेकंड का A पार्ट कर लिया था आज अपन सेकंड नियुमेरिकल का B पार्ट करेंगे देखी अपने देखा था कि जो जोसेफ था वो A. से B. कितना किलमेटर जाता है? 300 मिटर जाता है कितने टाइम में? 2 मिनिट and 30 सेकिंड में यह अपने पहले देखा था मैंने वापस से डाइग्राम जोग किया है कि जो सेफ है वो पॉइंट A. से B. तक जाने में कितना डिस्टेंस कोवर करता है? 300 मिटर और टाइम इन रहता है? 2 मिटर 30 सेकिंड अब कुछ टाइम बात यह B. पॉइंट से वापस आता है कौन से कौन से पॉइंट चक C. और B. से C. तक वापस आने में किती दिस्टेंस का रहनाता है, 100 विता है, और 20C तक आने में यह टाइम देंगा है, 100 तो अपन सबसे पहले, दिस्टेंस फाइंड आउट करेंगे, आपको क्या करना है, A, C, C की वेलोसिटी और स्पीड फाइंड आउट करने हैं आउट करने है, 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 आ इतना लगा। ज़कि A से पीक अब जाएंगे इसको 230 से की लगते हैं। B से वापस की तक आने की कितना टाम लगा। 1 मिनिट। तो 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 कितना टाम लगा इसको 240 सेकंड। अब अपन निकालेंगे इसकी स्पीड। कहां से कहां तक की? पॉइंट A से पॉइंट C तकी तो A to C स्पीड कहां जाएंगे इसको अपन टाम A to C की डिस्टेंस कितनी है 400 अपन टाम कितना ले रहा है 240 सेकंड। 0 से 0 कैंजिल 4 नजा 4 0 की 0 4624 अगें 25 से 10 266 23 से 6 वापस कुछे कैंचल हो सकता है नहीं है तो हमारे पास इस्पीड कितनी है SAC तक की 5.3 मीटर पर सेकंड। अब अपने इस्पीड तो फाइंड आउप कली अब अब क्याने का लेंगे डिस्प्लेस्मेंट अब देखिए डिस्प्लेस्मेंट क्या होगा देखिए यह ऐसे भी तक जा रहा है तो यह डिस्प्लेस्मेंट तो कितनी है इसकी 300 लेकिन अब यह जीसे opposite direction में वापस आ रहा है जब भी opposite में आएगा साहिं किसका रहेगा माइनस का क्योंकि अपन्जार पर डिस्प्लेस्मेंट गया होता है इस्प्लेस्मेंट क्या होता है इस्प्लेस्मेंट पर रहे लिए क्योंकि अपन्जार पर डिस्प्लेस्मेंट नेगेटिव होगा तो इस्प्लेस्मेंट इतना जाएगा 200 और टाइम वासो होई 242 शेक्ड लग रहे तो इसको गेंचल किया तो वेलोसीटी आया उनके पास 5 अपन 5 अपन 6 तो जब वो स्कूल से वापस कर आता है तब उसकी स्कूल की इतनी है 30 km आपको कोशन है मैं जाने तायम तो ट्राफिक बहुत ज़ादा था तो अब्दूर की स्क्राफिक थी 20 km per second लेकिन आपको क्या करना इसकी एवरेज स्कूल कोड़ी गर गई और इकनी थी 30 किलोमेटर पर अब आपको क्या करना इसकी एवरेज स्कूल की डिस्टेंस किती है तो जो बताले हो तो अपको क्या माले से एक्स तो लेट डिस्टेंस ओफिर मतला कि उसके घर से उसकी इसकी स्कूल की डिस्टेंस किती है अब देखें ड्राइन टाइम उसकी स्कूल की ती 20 किलोमेटर पर आप तो उसमें जाते टाइम कितना लिया टाइम क्या होता है डिस्ट दिस्टेंस निए रगा उसको X अपन 30 हाँ नेज्स लेकिए, रिटामिं टाइम वापस आते टाइम इसकी स्पीर की थी 30 किलो मेटर तो टाइम इतना हो जाना बोगो डिस्टेंस अपन इसकी दिस्टेंस अपने 30 तो इक पार में एफ डिस्क्रिट निद हो के ऊचला हैं तो विद्ध cay टोटन दिस्टेन्स की क्यों होए है तो इस टोटन दिस्टेन्स की क्यों हुए या प्लस अच्स अप्वर टोटन टॉटल टीन जाने का टाइम है ाफ Cordy पलेख की नाद में एक में सबल्च पलेख को खोग हों की पतिघए होति कल María जेकी ऐक में सिझटी अप नाट में 50 20 की की के अबल दो 63 टाइ में, 3 क压क से म Kenny plus 4+. 40 की अबल दो 66,22 तो टाइ में, 2 क压क से मुल्लाए और 2 क压क से अ अगरी 16 new wird चल जाय गा, now 2 क压क से 20 अफ ol 3A x één reverse 2 arch इत्ने होजय का इन दोनों को एकर दो एकर दिनी छें यहासे क्या परें ली यह equation में क्या प्रेश्टी ने इदर ट्रांस्पर हो जाएगा तो यह जो नीचे ना 60 यह उपद चल जाएगा यह अपने चैप्टर एट के 1st, 2nd और 3rd नुमेरिकल कंपेट हो गए है यह नुमेरिकल आपको आपके साइंस के प्रैक्टिकल में करना है और साथ में इनकी प्रैक्टिस भी करनी है नेक्स्ट वीडियो में हम इसका नुमेरिकल लंबर 4 करेंगे